बिस्मिल्यारवान वाहिम, असलाम रिकम स्टूदेंट्स, Microsoft Excel के एक लेक्षर के साथ मैं हूँ जैन, स्टूदेंट्स, आज की इस लेक्षर में हम बहुत ही important topic को discuss करेंगे, Excel में अगर आप देखें, मैंने यहाँ पर एक report बनाई है, और इसमें simple हमने salesperson का name लिखा है, sales लिखी है, और sales पर जितने भी यह salesperson है, तमाम के तमाम salesperson को 25% commission मिलता है, तो commission constant है, commission variable नहीं है, यह chain नहीं होता, बलकि इस तमाम जो हमारे पास sales में हैना है, तमाम के तमाम salesperson को same commission मिलता है, अगर हम commission की value in rupees find करना चाहें, तो हम क्या करेंगे, हम जो sale है, उसको multiply करेंगे, commission के साथ और enter करेंगे, तो हमारे पास यहाँ पर value आ जाएगी commission की, अब लावर मसला यह है, कि commission की value है, वो हमारे पास constant है, मतलब कि commission की value, तमाम के तमाम जो salesperson है, सब के लिए same है, ऐसा नहीं है, कि किसी एक salesperson की 25% है, दूसरे की 27 है, 30 है, different नहीं है, variable नहीं है, बलकि तमाम के तमाम salesperson की commission सेम ही है, तो हम क्या ऐसा करें, कि हमें यहाँ पर 25% लिखना भी ना पड़े, और हमारे पास इसकी value भी count हो जाए, उसके लिए हमने क्या करना है, मैं सबसे पहले इस column को delete कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ से sales को भी हम delete कर लेते हैं, अब हमने करना क्या है, हमने सबसे पहले formulas में जाना है, यहाँ से आपने define name पर click करना है, और को यह name रख दे दे रहा है, for example, मैं इसका name रख देता हूँ, commission, c-o-m-m-i-s-i-o-n, commission ना हम रख दिया, यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम वो value लिखेंगे, जितना commission है, तो मैंने 25 और 7 percentage लगा दी, 25% commission रख दिया, okay कर दिया, अब value calculate करने के लिए, हमें 25% सब, सब जो हमारे पास sales person है, सब के लिए अलाग से नहीं लिखना पड़ेगा, बलकि हमने जिस करना किया है, 25% को define name हमने add करवा देना है, उसके बाद हमने equal to लिखना है, इस cell को multiply कर देना है, हमने commission के साथ, c-o-m-m, यह देखें, जैसे मैंने commission लिखा, तो हमारे पास यहाँ पर commission लिखा हुआ आ गया, मैं इस पर double click करता हूँ, commission complete लिखा गया, enter करता हूँ, तो देखें, हमारे पास value आ गई है commission की, मैं इसको drag करके नीचे लेके जाता हूँ, तो यह percentage में show हो रहा है, वो इसलिए show हो रहा है, क्योंकि इसकी जो formatting है, वो हमने percentage की है, मैं इसको change कर देता हूँ general में, तो हमारे पास जो इसकी value है, वो हमें यहाँ पर show हो जागी, तो आप देखें, जो हमारे पास constant value थी 25%, वो हमने ज्यादा दफार नहीं लिखना पड़ी, हर के हर sales person के लिए अलाग से नहीं लिखना वड़ी, बलकि हमने उसको define name में add कर वा दिया, और हमने formula में इसको use कर लिया, जो समय तरा आप यह भी कर सकते हैं, कि अगर आप देखें, मैं इस sale में जाता हूँ, और मैं यहाँ पर 25% कर देता हूँ, इसको मैं 25 और इसको हम परसंट में convert कर देते हैं, तो यह 25-100% होगए, मैं इसको 25% भी रहन देता हूँ, तो देखें, मैं यहाँ पर आता हूँ और formula लगाता हूँ, या फिर हम यहाँ पर formula लगाने, कहीं भी यहाँ लगा सकते हैं, मैं यहापर लगाता हूँ equal to मैं इस value को multiply करवाऊंगा इसके साथ और enter कर दूँगा तो यहाँ पर हमारे पास calculate हो गए यहाँ इसकी value इसको अगर मैं ड्रैगर के नीचे लेकर जाता हूँ तो आप देखें number one जो calculation होई है वो तो ठीक है लेकिन उसके बाद जो calculation है वो हमारे पास zero आ रही है तो ऐसा क्यों है ऐसा इसलिए है कि देखें जैसे ही मैं मैंने यहाँ पर formula अपलाई किया तो हमारे पास यह cell था select और यह था इसके बाद हम जैसे ही next cell में गे इसको drag करके तो cell की location यहाँ से भी change हो गई है और यहाँ से भी cell की location change हो गई है अब हमने करना क्या है हमने करना यह है हमने यहाँ पर यह जो cell की location है इसको log कर देना है आपने keyboard से F4 प्रेस करना है आप F4 प्रेस करेंगे तो जो cell है वो H2 cell है तो column के साथ भी dollar का sign आ जाएगा और row के साथ भी dollar का sign आ जाएगा अब आपने enter करना है इसको आपने अब यहां से drag करके नीचे लेकर जाना है तो देखें होगा क्या होगा यह कि आपके पास यह जो location है जो sales की location है वो तो chain होगी फार्मला में लेकिन जो आपके पास commission की जो location है वो chain नहीं होगी क्योंकि उसको हमने dollar sign के साथ log कर दिया है तो इस तरह हम जो हमारी constant value होती है उसको multiple times लिखने की बजाए या तो define name कर सकते हैं या फिर हमें उसे एक cell में लिख के उसको हम cell को log कर सकते हैं फार्मला में तो मैं उभीद करता हूँ कि आपको define name में constant value को add करने की समझ आई होगी अगर किसी चीस की समझ ना आई हो तो वीडियो के निशे comment कीजिएगा अगर वीडिव संद है तो like और share जोल कीजिएगा thanks for watching this video